ये साबुन शरीर को हेल्दी और नेचुरली बनाता है।
जैसे कि अगर किसी के फेस यानी अगर किसी के चेहरे पे कील, मुहासे, पिंपल्स या फिर एक्ने की समस्या रहता है तो इन सारी समस्याओं को ये साबुन है जो जड़ से ठीक करने का काम करता है। ये आपके चेहरे के स्किन को एकदम गोरा कर देता है।
और इस साबुन का उपयोग स्किन से रिलेटेड किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या रहती है मरीज को, तब डॉक्टर के द्वारा ये साबुन प्रेस्क्राइब किया जाता है। या फिर स्किन डिजीज़ से रिलेटेड किस प्रकार की समस्या यानी और क्या रोग त्वचा पे रहता है, त्वचा से संबंधित किस प्रकार की समस्याओं में, किन किन समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये साबुन प्रेस्क्राइब किया जाता है, ये साबुन का एक दिन में कितनी बार यूज़ करना होता है, इस साबुन का डोज क्या होता है, इस साबुन का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे।
जैसे कि अगर किसी के चेहरे पर यानी अगर किसी के फेस पर
कील मुहासे की समस्या रहती है, आपने देखा होगा ज़्यादातर आपको जो बच्चों का एज है, चाहे वो लेडीज़ हो चाहे जेंट्स हो, बच्चों में भी ये समस्या देखा गया है कि अगर 14 से लेके 14 साल से लेके 15 साल, 16 साल, 17 साल, 18 साल, 19 साल, 20 साल तक और इसके ऊपर भी आपने देखा होगा उनके फेस पर कील मुहासे की समस्या होने लगता है। तो इस समस्या को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पे कील मुहासे की यानी अगर मुहासा हो जाता है या फिर कील की समस्या आ जाती है, एक्ने की समस्या चेहरे पे आ जाती है, तो आपने देखा होगा कि एक चेहरे पे छोटे-छोटे दाने पड़ जाते हैं। उस जो दाने पड़ जाते हैं चेहरे पे, उसमें से पस निकलने लगता है, कई बार मवाद आने लगता है, एक दाना दूसरे दाने के साथ में ये छोटे-छोटे दाने पूरे धीरे-धीरे करके पूरे आपके फेस पर यानी पूरे चेहरे पर ये निकलने लगता है, चेहरा एकदम ख़राब हो जाता है, चेहरा एकदम भद्दा लगने लगता है। तो इन सारी समस्याओं को जो फेस पे होता है स्किन से रिलेटेड यानी फेस पर, तो इन सारी समस्याओं को ये साबुन है जो जड़ से ठीक करने का काम करता है। जैसे कि इस साबुन में नीम, हल्दी, एलोवेरा का ये साबुन होता है। ये साबुन डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है। इन सारी समस्याओं को जड़ से ठीक करने का काम ये साबुन करता है। और जैसे कि आपने देखा होगा जब किसी के चेहरे पे कील, मुहासे, पिंपल्स या फिर एक्ने की समस्या रहती है तो आप वहाँ पे देखा होगा कई बार क्या होगा होता है उनके चेहरे पे, पूरे चेहरे पे दाने पड़ जाते हैं। दाने पड़ने के कारण उनका जो पिंपल्स और एक्ने की समस्या ठीक हो जाता है, लेकिन उसके बाद में भी उनको निकल आता है। तो ये क्या काम करता है, जो एक्ने और पिंपल्स की समस्या रहता है, पहली बात तो उसे जड़ से ठीक करने का काम करता है। उसके बाद में जो पिंपल्स और एक्ने की समस्या उसके चेहरे पे रहता है, यानी जो उसके चेहरे पे पिंपल्स और एक्ने की समस्या पहले था, तो पहले अगर उसके चेहरे पे पिंपल्स या फिर एक्ने की समस्या रहा होगा तो जिसके कारण उसके चेहरे पे दाग पड़ पड़ जाता है, दाग धब्बे की समस्या को भी ये ठीक करता है।
या
यानी अगर किसी के चेहरे पे पिंपल्स की समस्या रहती है तो आपने देखा होगा उनके चेहरे पे छोटे छोटे दाग पड़ जाते हैं, वाइट वाइट से दाग, ये पूरे चेहरे पे दाग पड़ा रहता है, जिससे क्या होता है चेहरा बहुत भद्दा दिखाई देता है। तो यानी दाग धब्बे की प्रॉब्लम को ये जड़ से ठीक करने का काम करता है ये साबुन।
और जैसे कि अगर किसी के चेहरे पे डार्क स्पॉट की समस्या रहती है तो ये डार्क स्पॉट की जो समस्या चेहरे पे पड़ जाता है, छोटे छोटे दाने पड़ जाते हैं, वहाँ पर आपने देखा होगा दाग धब्बे की समस्या हो जाता है। दाग धब्बे किसी भी कारण से अगर उसके चेहरे पे रहता है तो उसके जो चेहरे पे दाग धब्बे की समस्या रहता है उसे भी ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। यानी दाग धब्बे की प्रॉब्लम के लिए ये साबुन एकदम रामबाण की तरह काम करता है, उसे जड़ से एकदम ख़त्म कर देता है दाग धब्बे की प्रॉब्लम को। और जैसे कि आपने देखा होगा जब किसी के चेहरे पे दाद हो जाता है यानी रिंगवर्म, दाद की समस्या में भी इस साबुन का काफ़ी ज़्यादा उपयोग करने के लिए डॉक्टर देते हैं। कई बार देखा होगा जब किसी के चेहरे पे हाथ में दाद हो जाता है तो उसके हाथ में होने के बाद में उसके फेस पे हो जाता है, उसके कान के साइड पे हो जाता है, उसके नाक पे हो जाता है, मत्थे पर दाद की समस्या हो जाता है, तो उस दाद की समस्या को भी ये ठीक करने का काम करता है, क्योंकि इसमें नीम, हल्दी, एलोवेरा का ये मिक्स करके साबुन बनाया जाता है। ये साबुन काफ़ी अच्छा होता है, दाग धब्बे और दाद के जैसी समस्याओं को ठीक करने का ये काम करता है। दाद होने के बाद में जैसे अगर किसी के चेहरे पे दाद की समस्या रहती है तो दाद ठीक हो जाता है, उसकी भी उसके बाद में उसके चेहरे पे दाग धब्बे की समस्या हो जाता है तो ये उसे भी ठीक करने का काम ये साबुन करता है। ये साबुन डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये साबुन आपको एक दिन में कितनी बार यूज करना होता है। जैसे कि ये साबुन डॉक्टर के द्वारा जो यूज करने के लिए बताया जाता है, ये साबुन दिन में आप तीन से चार बार ये साबुन आप अपने फेस पर लगा सकते हैं, यानी आप अपने फेस पर ये साबुन लगा करके धुल सकते हैं। चलिए अब हम आपको बताते हैं ये साबुन यूज करने से पहले जहां आप अपने फेस को पहले पानी से धुल लें, धुलने के बाद में साफ तौलिया से पोंछ लें, उसके बाद में फिर आप ये साबुन आप अपने फेस पे लगाएं। लगाने के बाद में कम से कम चार से पाँच मिनट आप अपने पूरे फेस पर अच्छे से ये साबुन मॉइस्चराइज करें। जैसे कि आप मसाज करते हैं ठीक उसी प्रकार से ये साबुन आप अपने पूरे फेस पर अच्छे से मॉइस्चर एक मिनट जैसे कि लगाएं। लगाने के बाद में फिर आप पानी से धुलें। धुलने के बाद में आप अपने फेस को साफ तौलिया से पोंछें। उसके बाद में आपको धूप में दस से पंद्रह मिनट तक धूप में नहीं जाना होता है, जिससे क्या होगा जो आपके चेहरे पे कील मुहासे, पिंपल्स, डार्क स्पॉट, एक्निक जैसी समस्याएं जो रहती हैं वो जड़ से ठीक हो जाएंगी। और जैसे कि ये साबुन आपके चेहरे पे चमक ला, लाता है, आपके चेहरे को गोरा करता है, आपके चेहरे की जो सुंदरता है उसे बढ़ाता है, यानी यह आपके स्किन को एकदम गोरा और ताजगी बना के रखता है। इसके अलावा यदि आपके फेस पर और कोई दिक्कत और कोई समस्या या फिर स्किन से रिलेटेड और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist के पास आप जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन जो डॉक्टर आपको दे वो यूज करें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।